हेलो फ्रेंड्स, आज हम लोग IIT JAM की जो PYQs है बायोइनऑर्गेनिक का वो डिस्कस करेंगे। तो फर्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे हम लोग गिवन है, the metal ion of enzyme involve in the hydration of CO2। जो CO2 की हाइड्रेशन है इनमें कौन सा मेटल आयन की ज़रूरत होता है। तो देखो जो हम लोग का होता है कार्बोनिक एनहाइड्रेस, जो कार्बोनिक एनहाइड्रेस हम लोग जानते हैं कुछ इस तरह की स्ट्रक्चर होता है, एक जिंक और तीनों हिस्टिडीन होता है और जिंक होता है प्लस टू, जो बेसिकली तुम्हारा क्या करता है हाइड्रेशन में पार्टिसिपेट करता है। क्या करता है हाइड्रेशन में, CO2 और वाटर इन दोनों की जो रिएक्शन है इनको कैटलाइज करता है और इसको कार्बोनिक एसिड में कन्वर्ट कर देता है। ठीक है, तो जो कार्बोनिक एनहाइड्रेस है ये बेसिकली हाइड्रेशन करता है CO2 का और कार्बोनिक एसिड में कन्वर्ट कर देता है। और एक बात याद रखना है, इसकी जो कार्बोनिक एनहाइड्रेस की जो स्ट्रक्चर है that is a distorted tetrahedral, distorted, ठीक है, एकदम प्योर टेट्राहेड्रल नहीं होता है क्योंकि तीनों हिस्टिडीन है, थोड़ा रिपल्शन हो जाता है, तो इसलिए डिस्टॉर्टेड टेट्राहेड्रल बोला जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन में जाएंगे, जो लो स्पिन आयरन टू, अभी आयरन को तुम्हें जानते हो आयरन की दो होता है, एक होता है डीऑक्सी एक होता है ऑक्सी। ठीक है, जो डीऑक्सी होता है डीऑक्सी में होता है एफी प्लस टू स्टेट में, और जो ऑक्सी होता है ऑक्सी में होता है एफी प्लस थ्री स्टेट में। तो मुझे यहाँ पे देखना है ऑक्सी फॉर्म कहाँ पे है, लो स्पिन बोला गया है तो that is the oxy haemoglobin, answer is the B. Next question जो है the protein that belongs to the case of blue copper protein. कहाँ पे कहाँ पे ब्लू कॉपर प्रोटीन है, यहाँ पे ईस और आर गिवन है। ईस और आर की मीनिंग क्या है, that is the obviously MSQ question है। तो जो तुम्हारा फास्ट है दैट इज द सेरुलोप्लास्मिन, यहाँ पे होता है हीमोसाइनिन। हीमोसाइनिन तुम्हें पता है ब्लू ब्लड प्रोटीन होता है, ठीक है, यहाँ पे भी तुम्हें देखा जाता है। और जो एजुरिन है यहाँ पे भी तुम्हारा कॉपर होता है, तो ए सी डी यहाँ पे हो जाएगा आंसर, एक एमएसक्यू आंसर था। नेक्स्ट क्वेश्चन में हम लोग जाएंगे, ओके नेक्स्ट क्वेश्चन है हीम कॉन्टेनिंग प्रोटीन आर, कहाँ पे कहाँ पे हीम है, ठीक है, जो पोरफायरिन रिंग की बात किया जा रहा है जिसके साथ आयरन होता है, तो यहाँ पे जो है that is the cytochrome C, cytochrome C में हम लोग देखते हैं, और उसके साथ साथ मायोग्लोबिन, ठीक है, ये, ये सब क्या है, एक आयरन कॉन्टेनिंग प्रोटीन है जहाँ पे पोरफायरिन रिंग होता है। हिमेथ्रिन एक आयरन है बट एक नॉन हीम प्रोटीन है, ठीक है, it is a non haem. Hemerythrin तुम्हारा एक नॉन हीम प्रोटीन है, तो यहाँ पे आंसर हो जाएगा ए और डी, साइटोक्रोम सी और मायोग्लोबिन। हीमोसाइनिन में तुम्हारा कॉपर होता है।
Carbonic anhydrase is a example of carbonic anhydrase को हम लोग अभी देखा था, जो क्या था CO2 प्लस वाटर से हम लोग का कार्बोनिक एसिड का फॉर्मेशन कर रहा है। तो ये बेसिकली किस तरह की एंजाइम है, is the hydrolysis enzyme, hydrolysis कर रहा है, वाटर है, okay, hydrolysis type of enzyme है। Next question, the metal ion involve in the water oxidation process at the active site photosynthesis 2। अभी फोटोसिंथेसिस का दो पार्ट होता है, एक बार फोटोसिंथेसिस 1 जो डे पार्ट, डे पार्ट है, और एक बार फोटोसिंथेसिस 2 जो नाइट पार्ट है। जो फोटोसिंथेसिस 2 होता है जहां पे इन्वॉल्वमेंट देखा जाता है मैंगनीज का, ठीक है, photosynthesis 2 is the manganese involvement process. The enzyme nitrogenase is associated with nitrogen, nitrogenase जो रिएक्शन होता है वहां पे आयरन मॉलिब्डेनम जनरली यूज किया जाता है, तो आंसर हो जाएगा C. Cobalt 2 plus, which of the following vitamin contains cobalt 2 plus and cobalt 2 plus जो होता है that is the vitamin B twelve. Vitamin B twelve में हम लोग कोबाल्ट को देख पाते हैं। जो नेक्स्ट क्वेश्चन है हम लोग का, जो oxygen formation in photosynthesis catalysed by, देखो मैंने अभी तुम लोगों को बताया था जो ऑक्सीजन फॉर्मेशन का जो फोटोसिंथेसिस का दो पार्ट है, एक बार वन पार्ट मतलब जो डे में होता है पीएस, ठीक है, और एक बार होता है नाइट में जो पी एस टू। तो पी एस वन में हम लोग देखते हैं जो हम लोग का इन्वॉल्वमेंट होता है that is a magnesium containing enzyme. Basically जो हम लोग की फोटोसिंथेसिस होता है क्लोरोफिल, क्लोरोफिल के अंदर मैग्नीशियम होता है, और फोटोसिंथेसिस जो 2 होता है वहां पे मैंने अभी बताया फोटोसिंथेसिस 2 में इन्वॉल्वमेंट होता है मैंगनीज का। तो यहाँ पे आंसर क्या बन जाएगा, यहाँ पे आंसर बन जाएगा बी। और अगर तुम्हें पूछा जाएगा फोटोसिंथेसिस 2, देन तुम्हें आंसर बताना manganese. The active site for metalloenzyme nitrogenase, nitrogenase में मैंने अभी बताया कुछ टाइम पहले ही iron molybdenum. Next question, the metal ion present in carbonic anhydrase, already हो चुका है हम लोग डिस्कशन, जो क्या होता है, answer is the B, zinc. अच्छा, ये वाला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 12, यहाँ पे थोड़ा मिस्टेक है। यहाँ पे जो बताया गया है जो transformation of oxyhaemoglobin to deoxyhaemoglobin, ठीक है, तो यहाँ पे थोड़ा मिस्टेक है, इसके जो चारों ऑप्शन है यहाँ पे कोई नहीं होगा। बेसिकली ऑक्सी टू डीऑक्सी बोला गया है, देखो ऑक्सी टू डीऑक्सी अभी क्या होता है, जो ऑक्सी में होता है, ऑक्सी में होगा एफ ई थ्री प्लस और ए होगा लो स्पिन, और डीऑक्सी में होगा F E two plus that is the high spin. तो अनफॉर्चुनेटली यहाँ पे कोई भी ऑप्शन में ऐसे नहीं दिया था, ठीक है। और एक बात और एक नोट करके रखो, ये जो ऑक्सी फॉर्म होता है ना, ये होता है डायमैग्नेटिक, ठीक है, डायमैग्नेटिक, और जो डीऑक्सी होता है ये होता है पैरामैग्नेटिक, ठीक है। इस बात को याद रखना, जो ऑक्सी होगा दैट इज अ डायमैग्नेटिक और जो डीऑक्सी होगा दैट इज अ पैरामैग्नेटिक, क्योंकि इसके ऊपर भी क्वेश्चन आता है। तो यहाँ पे कोई भी ऑप्शन ऐसे नहीं था, इसलिए मैं इस क्वेश्चन को स्किप कर रहा हूँ और इस चार्ट को नोट करके रखो। अच्छा, next question, a well known natural occurring organometallic compound are, एक, अ, जो नेचुरली ऑकरिंग ऑर्गेनोमेटलिक कंपाउंड क्या होता है, जो यहाँ पे आंसर जो बन जाएगा that is a vitamin B twelve. Vitamin B twelve यहाँ पे ओनली वन जो ऑर्गेनोमेटलिक कंपाउंड है, ठीक है। क्लोरोफिल, मायोग्लोबिन ये सब ऑर्गेनोमेटलिक नहीं है, क्योंकि ऑर्गेनोमेटलिक में जो होता है ना, कार्बन के साथ, कार्बन के साथ मेटल का डायरेक्ट अटैचमेंट होता है। तो यहाँ पे हम लोग देखते हैं जो साइनाइड ग्रुप होता है एडिनोसाइल, वहाँ पे उसके साथ डायरेक्टली अटैच होता है कोबाल्ट का। बट, अ, क्लोरोफिल हो या मायोग्लोबिन की स्ट्रक्चर देखोगे वहाँ पे नाइट्रोजन अटैच होता है, क्योंकि पोरफायरिन रिंग होता है ना, नाइट्रोजन के साथ आयरन या नाइट्रोजन के साथ मैग्नीशियम की इन्वॉल्वमेंट होता है। तो that they are not a organometallic compound. यहाँ पे ओनली वन जो ऑर्गेनोमेटलिक कंपाउंड है that is a vitamin B twelve. तो मैंने अभी कुछ टाइम पहले बताया था एक बात, देखो उसके ऊपर ही क्वेश्चन आ गया, oxyhaemoglobin, myoglobin O two and oxyhaemoglobin H B O two O four, ठीक है। यहाँ पे देखो ओ ए ओ टू है, मतलब मायोग्लोबिन जो एग्जिस्ट करता है that is the monomer form में, और जो हीमोग्लोबिन एग्जिस्ट करता है that is the tetramer form में। इसलिए देखो एक बार एक ऑक्सीजन और एक बार चार ऑक्सीजन की। अभी ऑक्सी मतलब क्या होता है, अभी मैंने बताया था ऑक्सी जब भी तुम देखो उसको क्या करना है, डायमैग्नेटिक करना है। तो दोनों में ही ऑक्सी ऑक्सी है तो दोनों ही क्या हो जाएगा, डायमैग्नेटिक हो जाएगा, आंसर बी, ठीक है। ऑक्सी होगा तो डायमैग्नेटिक, डीऑक्सी होगा तो पैरामैग्नेटिक। तो यहाँ पे आंसर क्या बन जाएगा, आंसर बन जाएगा बी। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन में जाते हैं हम लोग, क्वेश्चन नंबर 15, magnesium 2 plus is preferred ion in photosynthesis by chlorophyll because. Magnesium 2 plus को क्यों यूज किया जाता है फोटोसिंथेसिस में? तो first option it is a strong spin orbit coupling. अभी स्पिन ऑर्बिट कपलिंग कौन दिखाता है? अगर ट्रांजिशन मेटल होगा तो ये ट्रांजिशन मेटल नहीं है, तो ऑप्शन ए गलत। It is a heavy metal, option C में गिवन है, ये भी गलत है, ये हेवी मेटल नहीं है। It's bind to strongly chlorophyll, देखो ये कोई रीजन नहीं हुआ है जो स्ट्रांगली बाइंड टू क्लोरोफिल, तुम्हें रीजन बताना पड़ेगा। ऑब्वियसली बात है मैग्नीशियम यूज हो रहा है क्लोरोफिल में तो स्ट्रॉन्ग तो बाइंड करेगा ही। किसी जैसे सपोज हीमोग्लोबिन, हीमोग्लोबिन में आयरन बाइंड किया है, तुम क्या ये बताओगे जो आयरन क्यों होता है, क्योंकि स्ट्रांगली बाइंड? नहीं, ये तो कोई रीजन नहीं हुआ, ये तो एक जस्ट एक स्टेटमेंट पास कर रहे हो, तुम्हें साइंटिफिक रीजन बताना है जो यहाँ पे आंसर बी को जस्टिफाई कर रहा है, it's have weak spin orbit coupling, क्योंकि ये डी ब्लॉक नहीं है, ट्रांजिशन मेटल नहीं है, इसलिए क्या करता है ये वीक स्पिन ऑर्बिट कपलिंग दिखाता है, इसलिए आंसर बन जाएगा बी। ठीक है, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, it's a very very important question. Among the pH value, the O2 binding efficiency of the hemoglobin is maximum at. Hemoglobin कब बाइंड करता है मैक्सिमम? देखो हीमोग्लोबिन जो बाइंड करता है वो करता है पीएच 7.4, जो हम लोग की फिजियोलॉजिकल पीएच है ना, इस पीएच में हम लोग देख पाते हैं सबसे अच्छे से बाइंड करता है। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है, identify the function of haemocyanin and metal, metal responsible for it. अच्छा, इस क्वेश्चन के लिए तुम्हें बेसिकली जो हीमोसाइनिन है उसको जानना होगा। हीमोसाइनिन में क्या होता है? हीमोसाइनिन में होता है कॉपर। क्या होता है? कॉपर। और कॉपर क्या करता है? ऑक्सीजन ट्रांसपोर्ट करता है। तो आंसर बन जाएगा बी। जो लोअर एनिमल्स होता है उनके केस में क्या करता है? ऑक्सीजन जो ट्रांसपोर्ट करता है वो करता है तुम्हारा हीमोसाइनिन। जैसे हम लोग की ह्यूमन बॉडी में कौन करता है? आयरन, ठीक है, ऑक्सीजन ट्रांसपोर्ट करता है, मतलब हीमोग्लोबिन करता है, हीमोग्लोबिन में आयरन होता है। अच्छा, नेक्स्ट क्वेश्चन जो, uh, during oxygen transport by oxy hemo, oxyhemerythrin oxygen is bound to. अच्छा, यहाँ पे एक बात नोट करके रखो, जो हिमेरिथ्रिन है, हिमेरिथ्रिन का दो स्ट्रक्चर होता है, एक होता है डीऑक्सी और एक होता है ऑक्सी, ठीक है। और डीऑक्सी जो होता है ये होता है एफ ई प्लस टू में, ऑक्सी जो होता है एफ ई प्लस थ्री में, और ये जो ओ टू माइनस को ये ट्रांसपोर्ट करता है, ठीक है, ये तुम्हारा हिमेरिथ्रिन के लिए स्ट्रक्चर है। जो deoxy F E two plus, oxy क्या होगा एफ ई थ्री प्लस और ओ टू माइनस को ट्रांसपोर्ट करता है। तो अगर मैं बैक टू क्वेश्चन आऊंगा तो ये यहाँ पे क्या बोला गया है, यहाँ पे बोला गया है तुम्हें, अ, during the oxygen transport hemerythrin, तो ऑक्सीजन ट्रांसपोर्ट कर रहा है, ऑक्सीजन ट्रांसपोर्ट मतलब ओ टू माइनस को ट्रांसपोर्ट करेगा, और ऑक्सीजन ट्रांसपोर्ट कर रहा है मतलब ऑब्वियसली ऑक्सी फॉर्म में ही बताया जा रहा है, ऑक्सी फॉर्म एफ ई थ्री होता है। तो आंसर क्या बन जाएगा, आंसर बन जाएगा ए। ओके, चलो अच्छा नेक्स्ट क्वेश्चन में हम लोग जाएंगे। Among the fo-, uh, following the group that is bound to the metal ion coenzyme B12। मैंने तुम्हें अभी बताया था जो विटामिन बी ट्वेल्व को ऑर्गेनोमेटलिक क्यों बताया जाता है, क्योंकि वो डायरेक्टली अटैच होता है एडिनोसाइल ग्रुप के साथ, ठीक है, इसलिए उसको क्या बोला जाता है, उसको बोला जाता है एक ऑर्गेनोमेटलिक कंपाउंड। अच्छा next question, in a biological system the metal ion involve in the electron transport, जो इलेक्ट्रॉन ट्रांसपोर्ट में पार्टिसिपेट करता है that is the sodium potassium pump, जहां पे क्या होता है थ्री सोडियम, ठीक है, थ्री सोडियम और दो पोटेशियम के साथ एक क्या होता है? एक्सचेंज होता है। अच्छा मुझे एक कमेंट सेक्शन में एक बात बताओ, सोडियम पोटेशियम पंप में इनसाइड सेल में कौन होता है और आउटसाइड सेल में कौन होता है? मतलब इनसाइड में सोडियम या आउटसाइड में सोडियम, इसको कमेंट सेक्शन में जरूर बताना तुम लोग, ठीक है। चलो ऑल द बेस्ट।